आज मैं आपके लिए नई वीडियो लाया हूँ और करीब एक डेट महिने बार मेरी न्यू वीडियो आई रही है तो उसके लिए सौरी एंड मैं थोड़ा इनेक्टिव हो गया था वीडियो डालने के लिए यूट्यूब पे और अपने काम में थोड़ा बीजी था मैं ही के तो अब सब खतम हो गया तो वीडियो आएंगी रेगुलर तो नहीं मतलब हफते में एक वीडियो जरूर डालूंगा मैं तो आज यह मेरे पे है पुरानी एक्टिवा होंडा एक्टिवा यह करीब है 2008 मोडल देख सकते आप ओल्ड मोडल है तो आज इसकी वीडियो बन आप दिया है आप देख सकते हैं कोई नहीं जल रहा है अब मैं राइट का दूगा वह भी नहीं जल रहा है आगे से भी दिखा जेता हूं आपको यह देख सकते हैं ठीक है और इसके होन का यह स्विच्छ टूट चुका है यह देख लिजिए यह इसमें अंदर भाग गया होता है कनेक्टर तो आज मैं और मैं यह लेकर हमां पंजी रुपे तो मैं यह रीले और होन स्विच ले आया था यह उन स्विच मुझे पुचास रूपे का पड़ा और रिले सब्तर रूपे का था दे सकते हैं वेस्टरन कंपनी एं दिखायता हूं आपको खुलकर अच्छे कम्पनी है भी है मिंदा के बराबर कि दे सक्थίν लिखाया हिरो हON्डा और हॉन्टा के लिए बचाज ऑन्रेट सी सब के लिए चले गा होंडा एक्टिवा मै स्ट्रोऊ सब नई स्कूति में चलै गाई तो अब लगाते हैं इसके पहले हमें आगे का इसकी नोज खोलनी होगी इसके लिए दो स्क्रूव मिलेंगा आपको एक आपको यहां पर मिलेगा श्क्रूव और एक इस साइड मिलेगा उपर वहां पर आप दे सकते हैं नोज खोल लिए मैंने दे सकते हैं तो फ्रेंड इसमें यहां पर फ्लेशर होता ह इसका ये कनेक्टर है इसे ऐसे करके निकाल देंगे और ये वायर से फिट किया हुआ था तो फ्रेंड्स अब ये मैंने पुराने रीले निकाल दिया है इसे साइट रखते हैं और नए वाले के लिए यह यहां टेश नहीं होड़ता है इसकी वायर कनेक्टर छोटा पड़ रहा था तो यहां पर मैंने एक वायर लेके इसे थोड़ा ऐसे राउंड कर दिया है और अब करेंकर लगाते हैं दो कनेक्टर लुक अब चाब करके चेक करेंगे इस इतिते लेफट ऑला शूरू कि और बाइट वहुए है और पिछीट। 켜 लहां अब मैं लेक्ट आर जलांगा है और लेफ्ट वाला भी जल रहे हैं तो अब हम इसके ह wait लगकते हैं यह पुड़ा हो नकाल दिया मैंने निकाल दिए मैंने तो अब किनेक्टर भी निकाल दिया है यह रहा पुराना स्विच खराब हो गया बिल्गुल फैकते हैं साइड में हो रहा और अब निया लगाएंगे ऐसे लगेगा यह तो अब इसका किनेक्टर लगाते हैं कि पहले किनेक्टर फिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड्स अब लगा देंगे पिछे कर देंगे और यह दे सकते हैं अब अच्छे से फिक्स हो गया बिल्कुल और सब वर्क कर रहा हमारा दोनों प्रॉब्लम सॉल्ब हो गया एक इंडिकेटर दी लेगी और अन स्विच की तब लास्ट टैम चेक कर लेते हैं और लेफ्ट वाला भी जल र लेफ्ट प्रॉब्लम सुल्ब है।